Welcome to JD Clips. Please enjoy the short versions of our famous videos and keep learning. And don't forget to subscribe.
और ये जो वॉल्यूम है, पहली वॉल्यूम, ये इसकी कहानी शुरू होती है Babur के पिता की मृत्यु के समय से लेकर के Babur के दूसरे असफल, उसका जो दूसरा असफल अटेम्प्ट है भारत में घुसने के लिए, जिसको वो हिंदुस्तान बुलाता है, वहाँ तक कहानी रुकती है। उसने पांच अटेम्प्ट किए थे और उसमें से ये दूसरा अनसक्सेसफुल, असफल अटेम्प्ट था। लेकिन इसके साथ साथ मुझे ये लगा कि ये चूँकि कहानी यहाँ पे रुक जा रही है, ये बताना बहुत ज़रूरी है कि उसके पहले क्या था, Babur ने किस तरह की सल्तनत का एस्टेब्लिशमेंट किया था, उनका मोटिवेशंस क्या था, उसके इंस्पिरेशंस क्या थे, उन्होंने ऐसा क्यों किया जो उन्होंने किया। जो ये टिमुरिड गुरखानिया काल है भारत का, उस समय भारत की अर्थव्यवस्था कैसी थी, आ, लोग क्या समृद्ध थे, दुखी थे, गरीब थे, किस तरह के जीवन वो व्यतीत कर रहे थे। तो ये पहले जो इनॉग्रल वॉल्यूम है, इसी में मैंने इन चीज़ों को बहुत ही क्लियरली मेंशन कर दिया है। तो ये इस पुस्तक को तीन भागों में डिवाइड किया जा सकता है। तो दो भागों के बीच में सैंडविच है Babur की कहानी, और जो आखिरी का भाग है वो भाग है अपेंडिसिस का, जहाँ पे मैंने भारत की अर्थव्यवस्था के बारे में बात की है कि, या फिर जिसको हम बहुत ही डायरेक्ट अगर बोलें तो टिमुरिड्स ने कैसे भारत को एक्सप्लॉइट किया, उसकी कहानी है, जहाँ पे मैंने नहीं सिर्फ Babur की बात की है बल्कि हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब, इन सब की बात की है। उसके पहले एक इंट्रोडक्टरी चैप्टर आता है जहाँ पे ये एक्सप्लेन किया गया है कि ये क्यों महत्वपूर्ण हो गया Babur के ऊपर पुस्तक लिखना, और ये क्यों महत्वपूर्ण था इसको प्राइमरी सोर्सेज के एंगल से देखना, क्योंकि अभी तक Babur के ऊपर उतनी ज़्यादा लिटरेचर अवेलेबल नहीं है। लोग ये बोलेंगे कि हमारे पास तो बाबरनामा ऑलरेडी ट्रांसलेटेड वर्जन्स में मौजूद है, लेकिन जब मैंने ट्रांसलेटेड वर्जन्स को देखना शुरू किया तो जैसे एनेट बेवरेज सुजैन, जिसकी ट्रांसलेशन को सबसे ऑथेंटिक लोग मानते हैं, क्योंकि उन्होंने चगताई तर्किक जो Babur ने जिसमें लिखा था जिस भाषा में, उसी का ट्रांसलेशन किया था। उसके बाद के जो ट्रांसलेशन है जो और भी स्कॉलर्स ने किया वो पर्शियन मैन्युस्क्रिप्ट पे बेस्ड थे, और वो जो पर्शियन मैन्युस्क्रिप्ट थी वो अकबर ने कमीशन करवाई थी, जिन्होंने टर्किक टर्की जो चगताई टर्किक लैंग्वेज था उसको ट्रांसलेट करके अबुल फजल के द्वारा पर्शियन में बाबरनामा रखी गई थी, जो अभी हम सबके एक्सेशन में है अगर कोई नेशनल म्यूज़ियम में जा कर के देखना चाहता है तो। तो मैंने ये ऑब्जर्व किया कि इन ट्रांसलेशंस में भी कहीं ना कहीं द्वंद्व है, यानी कि कुछ डिफरेंसेस हैं, कुछ they don't match with each other, और वहाँ पे पर्सनल बायसेस दिखते थे ट्रांसलेटर्स के।
तो उसके लिए मैंने खुद पर्शियन सीखना शुरू किया, जैसे कि मैं मैन्युस्क्रिप्ट्स में पढ़ सकता हूँ अब कि कहाँ पे क्या लेख है, अल्फ़ाबेट्स क्या है, और डिक्शनरी का यूज़ करके वो शब्द का मैं मीनिंग निकाल सकता हूँ। तो उस तरह से मैंने ऑब्ज़र्व करना शुरू किया कि जैसे कुछ कुछ टर्म होते हैं, जिस ट्रांसलेशन में आपको काफिर के जगह पे जो शब्द यूज़ होगा वो रहेगा इनफिडल, एंड वो पेगन यूज़ किया जाएगा, जो कि पेगन काफिर इनफिडल हो सकता है लेकिन काफिर पेगन नहीं हो सकता है। सो, इस तरह के बहुत सारे छोटे छोटे चीज़ें होती हैं जो बहुत सारे अंतर ला देते हैं थॉट प्रोसेस के ऊपर। सो, अब इन अब यहाँ पे मैंने देखा कि तक, तकरीबन साढ़े चार सौ पेज कंज्यूम हो गए ये सब करते हुए ही। अब यहाँ तो फिर मुझे ऐसा लगा कि बाबर की जो कहानी है आगे की, भारत में उनका आना और जिस तरह से जो उनका जिहाद का फेज़ है, जो भारत की कहानी है वो जिहादी फेज़ है, ये वो फेज़ है जहाँ पे उन्होंने काफिरों के ख़िलाफ़ जिहाद डिक्लेयर किया है। तो उसको दूसरे वॉल्यूम में एड्रेस करूँगा मैं। और ये बुक काफ़ी, एक पुस्तक पूरी तरह से हैंडी हो जाती है लोगों के लिए, क्योंकि वो पूरी तरह से मुग़ल साम्राज्य को समझ सकते हैं एक छोटे समराइज्ड फॉर्म में कि ये जो टिमुरिड गुरखानिया शासन था वो कैसा था, भारत की अर्थव्यवस्था कैसी थी। ये उस सवाल का तो बिल्कुल जवाब दे देता है जो लोग ये बात उठाते हैं हमेशा कि मुग़लों ने भारत को और भी समृद्ध बना दिया था। तो this book is a good booklet, या फिर एक एक ऐसा handy, not exactly a booklet but एक
Not exactly a booklet, क्योंकि मेरे ख्याल से करीब तीन सौ पेज तो होंगे इसमें।
नहीं, टोटल 430 पेज है इंक्लूडिंग ऑल ऑफ देम, जिसमें 300 पेज सिर्फ बाबर की कहानी है, दो सौ पंचानवे वगैरह
वो तो फुटनोट्स वगैरह मिला के है, वैसे मेन जो टेक्स्ट तो है वो तो वो तो लगभग साढ़े नोट्स नोट्स है, फिर अपेंडिक्स
जी। सो, इसमें तो इसके नोट्स भी बड़े महत्वपूर्ण हैं, क्योंकि जब आप बाबरनामा पढ़ेंगे तो बाबरनामा में कहीं पे भी आपको जगहों का कॉन्टेक्स्ट नहीं मिलेगा। अब बाबर की जर्नी शुरू होती है फरगाना से, वो काबुल तक आ रहा है, उसके बीच में उसने बहुत सारी जगह को कवर किया है। और एक भारतीय इतिहास के एक भारतीय होने के नाते मुझे ये लगा कि उन जगह का जो कॉन्टेक्स्ट है, जो उनका पास्ट है, उसके बारे में बताना बहुत ज़रूरी है। जैसे एक कुछ कबीलों के बारे में मैं जाना, जो जुनबिल बोल के एक कबीला है जिसका इस्टेब्लिशमेंट रुतबिल बोल करके एक राजा ने किया था, जो कि तुर्कशाही की जिसने इस्टेब्लिशमेंट की थी उसके भाई थे रुतबिल। तो वो सूर्य के उपासक थे, सूर्य के उपासक थे, और उन्होंने अरेबियंस या फिर जितने भी मुस्लिम आक्रांता थे उनसे काफ़ी दिनों तक युद्ध लड़ा।
सूर्य के।
और अफ़गानिस्तान दसवीं शताब्दी तक बिल्कुल भी इस्लामाइज नहीं हुआ था और उसके बाद भी वो कंटिन्यू रहा, हिंदू फुट हिंदू फुटप्रिंट्स आगे भी रहे, लेकिन उस समय तक तो बिल्कुल भी वो इस्लामाइज नहीं हुआ था। तो ये Babur की जर्नी के थ्रू मैंने उन जगहों के इतिहास को भी समझने की कोशिश किया और मुझे ये नज़र आया कि वो ये एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस था इन्वेजन्स के ख़िलाफ़ और वो पूरी तरह से पॉलीथीस्टिक थे और मूर्ति पूजक हुआ करते थे। तो इस तरह के बहुत सारे एनेक्डोट्स और हिस्टोरिकल फैक्ट्स को मैंने नोट्स में कैप्चर करने का कोशिश किया है।